हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स देखिए, गुड़हल का पौधा है और इनमें ढेरों फूल और कलियाँ आ रही हैं। तो आज मैं इन्हीं के बारे में बात करूँगी कि हम गुड़हल के पौधों में ढेरों फूल और कलियाँ कैसे पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीका है गुड़हल के पौधों में ढेरों फूल पाना, बिल्कुल फ्री और वो भी ऑर्गेनिक। तो फ्रेंड्स, एक बात मैं और आपको बताना चाहूँगी कि विंटर सीजन जब आता है तब मैं गुड़हल के पौधों की हल्की हल्की प्रूनिंग यानी कि जो पतली पतली टहनियाँ होती है उन्हें कट करके हटा देती हूँ और विंटर सीजन में खाद भी देना बंद कर देती हूँ। जब समर सीजन आता है तब इनकी ग्रोथ अच्छी होने लगती है और मैं इनकी मिट्टी की हल्की हल्की गुड़ाई करके उनमें ऑर्गेनिक खाद जैसे कि गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट, पत्तियों की खाद, जो भी ऑर्गेनिक खाद हम बनाते हैं वो देते रहते हैं महीनों में। और पानी तो बराबर देते रहते हैं शाम की टाइम। धूप भी अच्छी खासी दिखाते हैं क्योंकि इन्हें धूप की ज़्यादा ज़रूरत होती है। और देखिए, छोटा सा गुड़हल का पौधा है, कलियाँ बहुत ही ज़्यादा निकली हुई हैं और इनकी पत्तियाँ बहुत ही कम हैं और फूल भी क्रीम कलर के छोटे-छोटे खिलते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। वैसे आपको बता दूँ कि पहले मैं माली का इंतज़ार करती थी कि माली फूल लेकर आएंगे तभी पूजा होगी, लेकिन अब इंतज़ार मेरा ख़त्म हुआ। माता रानी की महिमा से बराबर फूल खिलते रहते हैं और इनमें तो आठ दस फूल बराबर खिलते रहते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं। देखिए, इनकी कोई भी ब्रांचेस खाली नहीं है कलियों से, सब में कलियां लगी हुई हैं। तो फ्रेंड्स, प्रूनिंग करने का यही फ़ायदा होता है कि जब हम प्रूनिंग करते हैं तो ब्रांचेस बढ़ती हैं और सभी ब्रांचेस में कलियां फूल लगे रहते हैं। देखिए, तो जितना घना होगा उतना ही फूल आएगा गुड़हल में। देखिए तो फ्रेंड्स, इन्हें जो है रेगुलर जो है दो चार घंटे पाँच घंटे धूप मिलती रहती है। वैसे सभी फूलों वाले पौधों को अगर धूप न मिले तो फूल भी नहीं खिलते हैं और खिलते भी हैं तो टेढ़े मेढ़े छोटे छोटे खिलते हैं। और देखिए, मैंने टीन के डिब्बे में लगा रखा है, मिट्टी भी ड्राई है और ये छोटी सी बाल्टी में लगा हुआ है क्योंकि इस समय धूप भी बहुत ही ज़्यादा हो रही है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इनमें जो है लिक्विड फर्टिलाइज़र दूंगी, फिर उसके बाद पानी बाद में दूंगी और गुड़ाई भी करूँगी। तो फ्रेंड्स, दिखाते हैं आपको। देखिए, ये केले के छिलके का बना हुआ लिक्विड फर्टिलाइज़र है और मैंने बहुत ही ज़्यादा बना कर रखा था, लेकिन अब धीरे-धीरे कम हो रहे हैं, बनाना पड़ेगा। और देखिए, मैंने थोड़ा सा ले लिया है। ये केले के छिलके का बना हुआ लिक्विड फर्टिलाइज़र है और मैं इन्हें पानी में मिलाकर गुड़हल के पौधों में दूंगी। और देखिए फ्रेंड्स, ये लगभग पाँच छः लीटर पानी है, मैंने बाल्टी में ले लिया है और इनमें मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र डालूंगी। बहुत हिसाब से डालेंगे फ्रेंड्स। अगर हम डायरेक्ट इन्हें डाल देते हैं तो बहुत ही नुकसान होता है, जैसे कि पत्तियां पीले पीली होने लगती हैं और जो भी गुड़हल की कलियां हैं वो सूख कर गिरने लगते हैं। इसलिए इन्हें पानी में मिलाकर अगर दें तो गुड़हल की बहुत ही अच्छी ग्रोथ होगी और ढेरों फूल और कलियां आएंगी। तो देखिए, मैंने बहुत ही आराम से एक एक, एक गिलास इनमें दे दिया है।
इस तरह से सब में दे देंगे। तो फ्रेंड्स, गुड़ाई करने के बाद भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं गुड़ाई नहीं कर रही हूँ, उसी तरह से इनमें डाल दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इन्हें धूप भी दिखाना बहुत ही ज़रूरी है और समय समय से पानी भी देना ज़रूरी है। और फिर उसके बाद जो है ऑर्गेनिक की खाद अगर हम बना कर दें, इनकी सूखी खाद भी बनती है, आप चाहें तो केले की सूखी खाद भी बनाकर इनमें दे सकते हैं, लेकिन मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र ज़्यादा करके फूल वाले पौधों में देती हूँ और बहुत ही आराम से जो है हमारे फूल वाले पौधों की ग्रोथ भी होती है और ढेरों फूल और कलियाँ आती रहती हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, बहुत ही आसान तरीका है, आप चाहें तो केले के छिलके का ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर अपने फूल वाले पौधों में दे सकते हैं। इससे क्या है कि कोई नुकसान भी नहीं होता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। बिल्कुल आराम से अगर हम सोच समझ कर दें तो हमारा पौधा जो है बिल्कुल स्वस्थ रहेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, <clears throat> बिल्कुल हरा भरा है और फूलों से भी भरा हुआ है हमारा गुड़हल। फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जो भी गलती होती है कमेंट में आप लोग बताइए, क्योंकि उतनी जानकारी अभी हमें नहीं है।